Our next topic is the daily routine of an ECCE classroom. अच्छा, अब जब हमने ये सारी कम्पिटेंसेस पैदा करनी हो बच्चों के अंदर, तो हम उनके, उनकी रूटीन क्या बनाएंगे, कब वो क्या करेंगे। रूटीन बनाना बहुत ज़रूरी है, वो इसलिए कि young children need the comfort and security of a daily routine. It makes children feel secure when they know what to expect. अब अगर उनके रोज़ के रोज़ का तयशुदा होगा कि सबसे पहले क्या होगा, उसके बाद क्या होगा, उसके बाद क्या होगा, तो बच्चे उसके आदी हो जाएंगे और फिर वो डिस्कम्फर्ट फील नहीं करेंगे। फिर वो उसके मुताबिक ही रोज़ पहले से ज़हनी तौर पर तैयार रहेंगे। दूसरा ये है कि it creates an organized environment that is conducive to the learning process. थोड़ा बहुत डिसिप्लिन भी सीखेंगे कि अच्छा भाई, अब अगर हमने अपने गोशे में जाना है तो कितनी देर तक, अब अगर हमने आउटडोर खेलना है तो कितनी देर तक, और फिर इसके बाद हम क्या करेंगे और क्यों करेंगे। ठीक है, ये सारी चीज़ें उनको पहले से पता होना चाहिए। उसके बाद है कि it help children learning about sequencing. अच्छा, क्या ज़्यादा अहम है उसको पहले कर लेंगे, फिर क्या करेंगे, बाद में क्या करेंगे, तो सीक्वेंस सीखना भी इतना ही ज़रूरी है। फिर it helps understand the concept of the passage of time. भाई बच्चों को वक्त की अहमियत का भी तो पता होना चाहिए कि भाई ये इतना वक्त जो है वो गुजर गया है और अब हमें ये एक एक्टिविटी स्टॉप करनी है और फिर हमें नई एक्टिविटी शुरू करनी है। तो पैसेज ऑफ टाइम का उनको डिसिप्लिन और जो जिसको हम पंक्चुअलिटी कहते हैं वो पैदा होनी बहुत ज़रूरी है। और आखिर में हम कहेंगे कि it helps children realize that an activity has to be completed within a set time frame. तो अब वो वक्त के पाबंद होंगे, जब उनको लगेगा कि वक्त गुजर रहा है तो वो इसके पाबंद हो जाएंगे। अब यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं, एक हमने आइडियल जो डेली रूटीन चार्ट है वो हमने दिखाया है आपको कि इसमें हम देखते हैं कि सबसे पहले दुआ या नेशनल एंथम होगा, जैसे पंद्रह मिनट इसके लिए मखसूस कर दिए। फिर हमने कहा कि जी ग्रीटिंग सर्कल होगा, इसमें सारे बच्चे इकट्ठे होते हैं, वो एक दूसरे से मिलते जुलते हैं और टीचर भी उनसे मामूल के मुताबिक बात करती है, उसको उनसे पूछती है कि गुज़श्ता रोज़ हमने क्या सीखा था और अब हम आज क्या सीखने वाले हैं। और ये कि एक सब बच्चे एक दूसरे से मिले जुलेंगे, एक, एक दूसरे का हाल हाल चाल पूछेंगे। फिर ग्रुप वर्क टाइम होगा, ये वो टाइम है जिसमें उस्ताद बच्चों को छोटी छोटी ग्रुप एक्टिविटीज़ करवाता है और ये ज़्यादातर एकेडमिक्स से रिलेटेड होती हैं, यानी जो सिलेबस है उनका, जैसे हमने अर्ज़ किया था कि उनको वन हंड्रेड तक काउंटिंग भी सीखनी है, उनको कुछ शेप्स का भी पता होना चाहिए, उनको कोई अपनी पर्सनल ग्रूमिंग का भी पता होना चाहिए। तो ये दूसरे लफ्ज़ों में आप समझ लें कि ये टीचर प्रेजेंटेशन टाइम है कि यहाँ टीचर अपनी तरफ से इनपुट देगा और जो जो चीज़ें उसने ज़रूरी बतानी हैं वो बच्चों को बताएंगे। उसके बाद फिर हम क्या करते हैं कि जो हमारे बच्चे हैं उनका एक आउटसाइड टाइम रखा होता है।
यानी क्लास से बाहर। ज़ाहिर है जैसे हमने अर्ज़ किया कि अगर वहाँ पे नेचुरल माहौल है, स्कूलों के अंदर छोटे छोटे प्ले ग्राउंड्स होते हैं, कुछ दरख्त लगे होते हैं, कुछ घास वाली मैदान होता है, तो बच्चे वहाँ पे जाएंगे, खेलेंगे, कूदेंगे। और इसको हम फ्री प्ले कहते हैं, यानी जिसमें कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस ना हो अभी कि भाई यहाँ से आपने पता है ना, जैसे बहुत सी दुनिया के अंदर गेम्स हैं उनके तो रूल्स होते हैं, हॉकी है, क्रिकेट है और बास्केटबॉल है, तो उनके अंदर तो रूल्स हैं, बच्चों को वो फॉलो करने होते हैं। लेकिन अभी हम उनको फ्री प्ले दे रहे हैं कि भाई जिस तरह जो दिल चाहे पकड़न पकड़ाई खेलना है, खुद ही भागना है, कुछ भी करना है तो वो करेंगे। फिर उसके बाद ज़ाहिर वो थक चुके हैं, <clears throat> अब उनको बुलाएंगे और उनको स्नैक टाइम देंगे कि भाई आप अब अपना छोटा छोटा खाना जो वो घर से लेकर आए हैं वो सारे मिल बैठ के खाएंगे। और इस दौरान में वो क्या करेंगे, जिसके पास नहीं है उसके साथ शेयर भी करेंगे और सब मिलजुल के खाएंगे। इसके इससे भी उनके अंदर एक अखुव्वत का जो है ना वो आंसर वो पैदा होगा। अब हम plan work clean up review time है हमारे पास। इसमें क्या है कि अब वो ये सोचेंगे उन्होंने क्या करना है, कैसे अब अब अपनी आइंदा वाली एक्टिविटी को क्या करने वाले हैं। फिर गोशा भी उन्होंने जाना है, जैसे हमने बड़ी मेहनत से गोशे बनाए हुए हैं उनके लिए, साइंस के गोशे में जाना चाहते हैं, वो मैथ के गोशे में जाना चाहते हैं, क्योंकि ये वो एक्टिविटीज़ हैं जिसमें दूसरे लफ्ज़ों में जो कुछ उन्होंने अपने ग्रुप टाइम में पढ़ा था उसको अब वो अप्लाई करने जा रहे हैं। तो अप्लाई करेंगे उसको खुल के, और फिर सिर्फ अप्लाई नहीं करना, अब ज़ाहिर है वो खिलौने उठाएंगे, बुक्स उठाएंगे, कुछ ब्लॉक्स उठाएंगे जिनसे वो चीज़ें बना रहे थे और सीख रहे थे। तो अब ऐसा वक्त है कि वो सारे अपनी चीज़ों को समेटेंगे, जहाँ से उठाई थी वहीं रखेंगे, उनको अच्छे से ऑर्गेनाइज करेंगे और फिर ये सारी चीज़ें होंगी। और आखिर में फिर उस्ताद उनके साथ मिलके रिव्यू के ऊपर बात करेगा कि भाई हमने आज क्या किया, हमने आज क्या सीखा और सबसे अच्छी बात कौन सी थी, और ये कि सुबह आप क्या करने का इरादा रखते हैं। तो इस तरह से कई दफ़ा ऐसा होता है कि जब आखिरी पीरियड होता है तो उस्ताद बच्चों को कोई नज़्म या स्टोरी भी रीड अलाउड करके बताता है, ताकि वो एक अच्छी याद के साथ खुशी खुशी घर जाएं और उनका दिन एक अच्छे तरीके से ख़त्म हो।